नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टडी फॉर UPSC PCS में स्वागत है। आज तारीख है 12 अगस्त 2023 ईस्वी और आज का न्यूज़पेपर डिस्कशन वीडियो है ये। वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहते हैं कई सारे जो अंत में जाकर आते हैं और आपका पूरा करंट अफेयर होगा इससे, बाकी आधा अधूरा रह जाएगा अगर थोड़ा थोड़ा टॉपिक देख के छोड़ देंगे तो। ओके, और एनालिसिस मैं करना सिखाता हूँ। एनालिसिस करने का मतलब क्या होता है? एनालिसिस करने का मतलब होता है कि आप विश्लेषण करके खुद से पॉइंट्स निकाल पाने की शक्ति में आ जाएं। और ये जब आप डेवलप कर लेंगे तो एग्जामिनेशन में आपके आधे से ज़्यादा सवाल आप बिना पढ़े भी, अगर मान लीजिए टॉपिक नहीं भी आता है आपको, अपने पास सुना हुआ है, तो आप पॉइंट निकाल कर खुद के मन से लिख सकेंगे आंसर को। और जिनके अंदर ये चीज़ डेवलप नहीं हो पाता, यकीन मानिए mains में दो से तीन सवाल ऐसे आपको दिखेंगे जिसके बारे में आप तैयार करके नहीं गए होंगे और वो न्यूज़पेपर से आएंगे, बस आपने सुना होगा उसके बारे में, आपको पता होगा उसके बारे में, और आप आसानी से, अगर आपका एनालिटिकल पावर अच्छा होगा, विश्लेषण की क्षमता अच्छी होगी, तो आप उसको लिख पाएंगे, नहीं तो उसको नहीं लिख पाएंगे आप। ओके, यानी कि Bpsc का जो पैटर्न बदला है, नए पैटर्न के अकॉर्डिंग मैं पढ़ाता हूँ। नए पैटर्न के अकॉर्डिंग बहुत कम टीचर्स पढ़ा रहे हैं, Bpsc की मैं बात कर रहा हूँ, तो इसलिए पढ़ा कीजिए और वीडियो को शेयर कर दिया कीजिए जहाँ भी संभव हो सके। ये अपना नया चैनल है स्टडी फॉर ज्ञान करके है, एक सप्ताह पहले बनाया है, चार ही वीडियो डाला अभी, 511 लोगों ने सब्सक्राइब किया चैनल को। आप भी सब्सक्राइब कर लीजिए इसको और इससे जुड़ जाइए। आज इस पर दूसरा वीडियो मैं डालूंगा कि भारत सरकार ने अपना ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप किया है, इसको मैं डिटेल एनालिसिस करके बताऊंगा कि इसके पीछे कारण क्या निहित है, ऐसा क्या कारण पड़ गया कि हमें अपना ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप करना पड़ गया, कौन से ऐसे कारण हैं, इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है, आने वाले दिनों में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इन सब से संबंधित मैं आपको बताऊंगा। माया नाम है ऑपरेटिंग सिस्टम का, जो भारत सरकार का अपना ऑपरेटिंग सिस्टम है और रक्षा मंत्रालय के द्वारा इसको शुरू कर दिया गया है। जो विंडो का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, जैसे विंडो 11 चल रहा है, विंडो 10 चल रहा है, विंडो 8 चल रहा है, 8.1 चल रहा है, 7, XP, इन सभी को बंद कर दिया गया रक्षा मंत्रालय में। अब जो होगा लेटेस्ट माया सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाएगा। तो क्या होता है ये, इसके बारे में आज मैं डिटेल बताऊंगा, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलते हैं आज के आर्टिकल डिस्कशन पर। ओके, इंडियन एक्सप्रेस का ये आर्टिकल है जिसका क्या नाम है, लैंगिक उत्तरदायी शहरी नियोजन। देखिए, नए नए टर्मिनोलॉजी होते हैं, नए विचार होते हैं जिनको आपको जानना चाहिए। एग्जामिनेशन में इस तरह की चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। जो नया पैटर्न है Bpsc का या यूपीएससी में भी ये सब चीज़ें पूछी जाती है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करेंगे तो आपको ये न्यूज़पेपर एनालिसिस मदद करेगा। लेकिन यूपीएससी के mains तक पहुँचने, पहुँचने के लिए आपको pt पास करना पड़ेगा, Bpsc के mains तक पहुँचने के लिए Bpsc का pt पास करना पड़ेगा। तो मुख्य फोकस अभी pt को रखिएगा, mains के लिए भी चीज़ें को समझते चलिए। इसमें से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपसे pt एग्जामिनेशन में भी पूछा जा सकता है। चलिए शुरू करते हैं। Gender responsive urban planning. Urban planning जो होना चाहिए वो जेंडर रिस्पॉन्सिव होना चाहिए, इसी के बारे में ये बात किया गया है। अभी आप नहीं समझ पा रहे होंगे कि किस चीज़ की बात होगी, लेकिन जब ये टॉपिक ख़त्म करूंगा तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ क्या होता है ये। देखिए क्या लिखा हुआ है, ऐसा दृष्टिकोण है जो शहरी क्षेत्र में महिलाओं और पुरुषों की विभिन्न आवश्यकताओं, प्राथमिकताओं और अनुभवों को चिन्हित करता है तथा उनका समाधान करता है। इसका लक्ष्य ऐसे शहरों का निर्माण करना है जो सभी लिंगों के लिए समावेशी, सुरक्षित, सुलभ व संवहनीय हो। हमारे शहर जो होने चाहिए वो सभी जो जेंडर होते हैं, पुरुष होते हैं, महिला होते हैं या ट्रांसजेंडर होते हैं, सभी के लिए सुगम सुव्यवस्थित तरीके से होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पुरुषों के हिसाब से शहर को डिज़ाइन किया गया है, महिलाओं के लिए पब्लिक टॉयलेट तक मौजूद नहीं है। इस तरह का चीज़ों की इसमें बात की जाएगी। ओके, लैंगिक रूप से उत्तरदायी शहरी नियोजन इस बात पर विचार करता है कि शहरों में अवसरों और संसाधन तक लोगों की पहुंच को आकार देने के लिए लिंग, आयु, वर्ग, जाति, निर्जातीयता, विकलांगता और यौन उन्मुखता जैसे अन्य कारकों के साथ अंतःक्रिया करता है कि इन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर शहरों का प्लानिंग किया जाना चाहिए। नया कॉन्सेप्ट है बिल्कुल ही, इसलिए आपको पता होना चाहिए। इंडियन एक्सप्रेस का मैं आपको आर्टिकल पढ़ा रहा हूँ। रोज़ मैं एक ना एक अच्छे पेपर का आर्टिकल डिस्कस करता हूँ। The Hindu, Indian Express, Hindustan Times, Economics Times, किसी का भी एक आर्टिकल हो सकता है। भारत में जहां पर शहरीकरण सामाजिक व आर्थिक ताने बाने को नया आकार दे रहा है, लैंगिक रूप से उत्तरदायी शहरी नियोजन की अवधारणा और भी अधिक महत्वपूर्ण हो जाती है। इस दृष्टिकोण में लिंग विशिष्ट चुनौती, जेंडर स्पेसिफिक चैलेंज का समाधान करने, घरेलू और व्यावसायिक उत्तरदायियों के संतुलन के लिए पारंपरिक शहरी डिजाइन, रणनीति और नीतियों पर पुनर्विचार करना शामिल है। क्या बोला है कि देखिए, लिंग विशिष्ट की कुछ चुनौतियां हो सकती है। किसी महिला को आ, कुछ ही विशेष समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है शहरों में, ट्रांसजेंडर को किसी विशेष समस्या का सामना करना पड़ सकता है, पुरुषों को किसी विशेष समस्या का सामना करना पड़ सकता है, बूढ़ों को किसी विशेष समस्या का सामना करना पड़ सकता है, महिलाओं के, बच्चों के, बूढ़ों के, जवान के, ट्रांसजेंडर के अलग अलग समस्याएं हो सकती हैं। हमारा शहर इस हिसाब से होना चाहिए कि उनके सबके लिए समावेशी होना चाहिए, किसी एक स्पेसिफिक व्यू से नहीं बनाना चाहिए। इसी पर बातचीत कर रहा है ये आर्टिकल। ओके, अगला क्या लिखा है देखिए यहाँ पर कि शहरी नियोजन में शहरी नियोजन में लैंगिक दृष्टिकोण को एकीकृत करने, इंटीग्रेटेड करने, लैंगिक जो जेंडर जो हमारा दृष्टिकोण होगा, जेंडर स्पेसिफिक ढंग से हम शहरों की प्लानिंग करेंगे। वातावरण का निर्माण कर सकता है, महिलाओं को सशक्त बनाता है, शहरी कार्यबल में उनकी भागीदारी बढ़ाता है, उनके समग्र कल्याण पर योग देता है। न सिर्फ ये महिलाओं को सशक्त करेगा बल्कि जो शहरी कार्यबल है, कार्यबल का मतलब क्या होता है, वर्क फोर्स जो है शहर का या किसी कहीं भी जगह का, किसी भी जगह का, उसमें भी उनकी भागीदारी को इंक्रीज करेगा। और महिलाओं की भागीदारी तो हमें इंक्रीज करना ही है। अगर हम सपने देख रहे हैं पाँच ट्रिलियन के डॉलर की इकॉनमी की, तो हमें महिलाओं को जोड़ना ही पड़ेगा वर्क फोर्स में ज़्यादा से ज़्यादा। अठारह साल से हर उम्र के बच्चे को, अठारह साल से उम्र के सभी बच्चों के लिए हमें रोज़गार के क्रिएट करना पड़ेगा, रोज़गार को उन्मुख बनना पड़ेगा, महिला पुरुष का भेदभाव मिटाना पड़ेगा, जातीयता का भेदभाव मिटाना पड़ेगा, धर्म आधारित भेदभाव मिटाना पड़ेगा, तब जाके बनती है अमेरिका और चीन जैसी इकॉनमी। ऐसी इकॉनमी नहीं बन जाती उतनी ज़्यादा। नहीं तो अगर जातीय भेदभाव रहेगा तो आपके यहाँ समानता और असमानता रहेगी ही, हमें समस्या बनी हुई, गरीबी रहेगी ही रहेगी, कम्युनल वायलेंस रहेगा ही रहेगा। तो इन सभी चीज़ों को हमें समाप्त करना है। अगर हमें बड़े इकॉनमी की तरफ बढ़ना है तो हर भेदभाव को समाज से मिटाना पड़ेगा, जिसमें से प्रमुख भेदभाव कौन सा है, शहरों में लैंगिक भेदभाव को मिटाना पड़ेगा। तो इसके लिए शहरी नियोजन की हम लोग बात कर रहे हैं।
भारत के लैंगिक रूप से उत्तरदायी शहरी नियोजन की महत्ता क्या है, अब इस पर थोड़ा सा देख लेते हैं। हिंसा और भय की उपस्थिति, महिलाएँ सड़कें, बाजारों, पार्कों, बसों, ट्रेनों जैसे सार्वजनिक स्थल सुविधाओं में विभिन्न प्रकार के हिंसा उत्पीड़न का अनुभव करती हैं। आपने तो ये देखा ही होगा, है ना। अगला क्या है, इनके शहरों में, इससे शहरों में उनकी गतिशीलता, स्वतंत्रता और भागीदारी प्रभावित होती है। कई बार जिस शहर में आप रात को अकेले भी घूम सकते हैं, बारह बजे रात में अकेले घूम के चले गए आइसक्रीम खाने इंडिया गेट पर, महिलाएँ नहीं जा सकती हैं। क्यों नहीं जा सकती हैं? या पटना में रहते तो आसानी से सब जगह नहीं जा सकती हैं। आप जिस रात में घूम फिर के मज़े करते हो वो तो नहीं कर सकते हैं, या वो काम पर आसानी से नहीं जा सकती हैं। अगर ये सब चीज़ संभव होगा तो इससे क्या होगा, ट्वेंटी फोर आवर का वर्किंग क्लॉक बन सकता है। चौबीसों घंटे में जो अपने समय के हिसाब से, अपनी सुविधा के हिसाब से चाहें तो रात में भी काम कर सकती हैं या कर सकते हैं, पुरुष भी कर सकते हैं, महिलाएं भी, और दिन में भी वो काम कर सकता है या सकती है। ओके, इससे क्या होगा, हमारे काम करने के जो कैपेबिलिटी है, जीडीपी के जो बढ़ने की दर है वो दोगुनी हो सकती है, क्योंकि लोग 24 घंटे काम करना पसंद करेंगे। कोई दिन में 12 घंटे तो कोई रात में 12 घंटे, जिसके पास जैसा समय होगा उस हिसाब से वो काम करेगा, अगर हमने इन चीज़ों को न्यून कर दिया तो। ओके, ओ आर एफ द्वारा 140 भारतीय शहरों में आयोजित किए गए 2021 के एक अध्ययन के अनुसार बावन परसेंट महिलाओं ने सुरक्षा कमी के कारण शिक्षा और रोजगार के अवसरों को ठुकरा दिया। शिक्षा और रोजगार के अवसरों को महिलाओं ने ठुकरा दिया, किस कमी के कारण, किस चीज़ के भय के कारण? तो सुरक्षा के भय के कारण। 52% है ये, ये बहुत बड़ा रेशियो होता है। ये बावन परसेंट महिलाएँ अगर सुरक्षा का भय नहीं होता, ये अगर पढ़ाई लिखाई करती या नौकरी करती तो हमारे जीडीपी में तो योगदान देती, है ना। तो ये इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगला क्या है, ओ एल ए द्वारा वर्ष 2019 में आयोजित एक अध्ययन से खुलासा हुआ कि 11 शहरों की केवल 9% महिलाएँ मानती हैं कि सार्वजनिक परिवहन का उपयोग करना सुरक्षित है। केवल और केवल 9%, बाकी इक्यानवे परसेंट मानती हैं कि जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट होता है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का मतलब क्या होता है, रेल होता है, बस होता है, मेट्रो होता है, ये उनके लिए सुरक्षित नहीं है। ऐसा कितने परसेंट मानती हैं? 91% महिलाएँ मानती हैं। अपने भारत के 11 बड़े शहरों में यह अध्ययन किया गया है। अब आप शहरों की स्थिति का अंदाज़ा लगाइए, है ना। अवैतनिक देखभाल कार्य, महिलाएँ घरेलू कामकाज, बच्चों की देखभाल, बुजुर्गों की देखभाल जैसे अवैतनिक देखभाल कार्यों का असंगत बोझ उठाती हैं। यह शिक्षा, अवकाश, नागरिक सहभागिता के लिए उनके समय और ऊर्जा को सीमित करता है। वर्ष 2018 का आईएलओ, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को आईएलओ कहा जाता है, का शोध बताता है कि भारतीय महिलाएँ घरेलू कार्य पर प्रतिदिन दो सौ संतानवे मिनट खर्च करती हैं, जबकि पुरुष मात्र इकतीस मिनट खर्च करते हैं। वर्ष 2021 के ऑक्सफैम की रिपोर्ट से पता चलता है कि भारतीय महिलाएँ और बालिकाएँ संयुक्त रूप से प्रतिदिन तीन दशमलव दो छः बिलियन घंटे अवैतनिक देखभाल कार्य करती हैं।
तीन दशमलव दो छः बिलियन घंटे अवैतनिक, मतलब बिना वेतन के देखभाल काम महिलाएँ करती हैं भारत में प्रतिदिन। ओके, उसको हम लोग जीडीपी में काउंट नहीं करते हैं। ओके, अब सोचिए, ये जो आपके घर में आपकी माताश्री काम कर रही हैं, उनके काम को अगर जीडीपी में काउंट नहीं किया जाएगा तो क्या वाकई जीडीपी चल सकता है? नहीं चल सकता। ये जीडीपी आपका अधूरा है, खोखला है। अगर ये घर की महिलाएँ काम नहीं करेंगी तो पुरुष काम पर नहीं जा पाएंगे, और ये काम पर नहीं जाएंगे तो जीडीपी कहाँ से चलेगा? तो जो बेस है, जो जड़ है, जहाँ जिसके कारण आपका वर्कफोर्स तैयार हो रहा है, उसी को आपने खारिज कर रखा है। जब जीडीपी की आलोचना की जाती है, उसके गणना की आलोचना की जाती है, सबसे पहले यही गिनाया जाता है कि जो घर में जो महिलाएं काम करती है उसको भी जीडीपी में काउंट करना चाहिए। कई सारे अर्थशास्त्री ऐसा मानते हैं। ओके, तो इसको ध्यान में रखिएगा। लैंगिक नीति और अभ्यासों का अभाव का मतलब क्या होता है? शहरी नियोजन और प्रबंधन प्रायः शहर महिलाओं और पुरुषों की विविध वास्तविकताओं एवं आवश्यकताओं को ध्यान में नहीं रखता है। उदाहरण के लिए संभव है कि सार्वजनिक परिवहन प्रणालियाँ महिलाओं के लिए सस्ती, सुलभ या सुरक्षित नहीं हो। संभव है कि महिलाओं के लिए सार्वजनिक शौचालय पर्याप्त संख्या में पर्याप्त साफ सुथरे नहीं हो। कितने ऐसे पब्लिक टॉयलेट हैं जहां पर आप महिलाओं को लेकर जा सकते हैं, आप मुझे बता दीजिए। दिल्ली जैसे शहरों में दो चार आपको दिख भी जाएंगे। लुटियंस में नेताओं के घर के आसपास का जो क्षेत्र है उसको लुटियंस कहा जाता है। बाकी आपको कहीं भी नहीं दिखेगा साफ़ सुथरा, जो दिखेगा वो उसमें सबको लेकर आप जा नहीं सकते हैं। किसी भी भारत के बड़े शहर में चले जाइए, यही स्थिति है। इसको छोड़िए, आप एनएच के किनारे कितने ऐसे आपको टॉयलेट दिखते हैं जहाँ पर आप सफ़र करते समय रुक सकते हैं आसानी से, तो ये आपको नहीं दिखता है। तो इसका मतलब क्या है कि हमने समाज को, हमने इंफ्रास्ट्रक्चर को उस हिसाब से बनाया ही नहीं है कि कोई महिला लॉन्ग टर्म की यात्रा कर सके अकेले, अगर वो चाहे तो नहीं कर सकती है। तो इस तरह की संभावनाएं जो होती हैं वो क्या करती हैं, हमारे इकोनॉमी को भी कमज़ोर करने का काम करती हैं। ओके, संभव है कि सार्वजनिक स्थानों को महिलाओं का आराम और सुरक्षा के अनुरूप अभिकल्पित या व्यवस्थित नहीं किया गया हो। कई सारे अच्छे अच्छे होटलें होते हैं जिनमें भी लोग जाने से घबराते हैं, महिलाएं जाने से घबराती हैं अकेले। क्या होता है, उनको सुरक्षा का भय, सुरक्षा का वहाँ पर उनको होता ही नहीं कि भाई हम यहाँ पर सुरक्षित रह पाएंगे। तो इस कारण से इस चीज़ों पर बात हो रही है। क्या है कि इन लैंगिक असमानताओं का महिलाओं के हित या सेहत, सशक्तिकरण, मानवाधिकारों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। वे शहर और देश के सामाजिक आर्थिक विकास में बाधा डालते हैं ये सब चीज़ें। इस प्रकार से शहरी नियोजन लैंगिक रूप से उत्तरदायी दृष्टिकोण अपनाना अत्यंत आवश्यक है। सभी लिंग वर्गों के लिए समान अवसर और परिणाम सुनिश्चित करना जरूरी हो गया है। अब आपको पता चल गया कि क्यों कारण इस चीज़ पर बात हो रही है कि शहरी नियोजन जो हम करते हैं, अर्बन प्लानिंग जो हम करते हैं, नए नए जो एन एच हम बना रहे हैं, एक्सप्रेसवे बना रहे हैं, उसके किनारे कितने ऐसे सुविधाएँ हम बना रहे हैं या शहरों में हम कितने ऐसी सुविधाएँ बना रहे हैं जो जेंडर स्पेसिफिक दृष्टिकोण से बनाया जाए कि सबको सहूलियत प्राप्त हो, समावेशी हो, सबके लिए हो, सब उपयोग कर सकें, सब आसानी शहर में घूम टहल सकें, यातायात सबके लिए हो। उसके अलावा जो आपका पब्लिक व्हीकल होता है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट होता है, ये सब के लिए हो। इस तरह के शहर हमें कितने बनाए हैं, इस पर भी आपको विचार करना पड़ेगा। ओके, संबंधित पहल कौन कौन से हैं, कौन कौन से ऐसे पहल चलाए गए हैं, उसको एक बार देख लीजिए। कायाकल्प और शहरी परिवर्तन के लिए अटल मिशन, अमृत मिशन जो चलाया गया है, ये शहरों को कायाकल्प के लिए चलाया गया है। मुझे तो नहीं लगता है किसी शहर का कायाकल्प हुआ है। अगर हुआ रहता तो बारिश में इतनी नर्कजनक स्थिति नहीं हो जाती। आपने देखा ही होगा पिछले दिनों के बारिश में बड़े बड़े शहरों की क्या स्थिति हुई थी, नेताओं के घर में पानी घुस गए थे, जनता का क्या पूछना। तो ये अमृत भारत मिशन चलाया जा रहा है, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी चलाई जा रही है, अच्छी योजना है। Vibrant climate smart cities assessment framework 2.0 चलाया जा रहा है। TULIP the urban learning internship programme चलाया जा रहा है। ट्यूलिप कहा जाता है इसको। ट्यूलिप क्या है? The urban learning internship programme. Atmanirbhar Bharat अभियान भी चलाया जा रहा है और स्मार्ट सिटी वगैरह की भी बात कर सकते हैं आप। अगला क्या है? लैंगिक रूप से उत्तरदायी नियोजन की चुनौती कौन कौन सी है? देखिए, अब लैंगिक रूप से उत्तरदायी शहर बनाने के लिए चुनौती कौन कौन सी आ रही हैं? लिंग विघटित डेटा है, जेंडर विघटित डेटा का अभाव पाया जाता है अपने देश में। कई शहर योजनाकार निर्माता निर्म के पास ऐसी विश्वसनीय और प्रासंगिक डेटा तक पहुंच नहीं होती जो शहर में महिला और पुरुषों की विभिन्न आवश्यकताओं, प्राथमिकताओं, अनुभवों को परिलक्षित कर सकें, है ना। अगला क्या है? विविधतापूर्ण भागीदारी का अभाव है अपने देश में, लैंगिक जागरूकता और क्षमता का अभाव है, उसके बाद से राजनीतिक इच्छा शक्ति और प्रतिबद्धता का अभाव है। सिर्फ और सिर्फ भाषणबाजी करेंगे, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करेंगे, काम का ना काज का दुश्मन अनाज का टाइप के भाषणबाजी होती है अपने देश में। तो अगला क्या है? अगला क्या है? अगला क्या है? भारत में लैंगिक रूप से उत्तरदायी शहरी नियोजन लागू करने के उपाय कौन कौन से हैं? सबसे पहले आपके पास डेटा होना चाहिए कि भाई कौन से ऐसे रूट हैं जहां पर महिलाओं को दिक्कतें आती हैं, कौन कौन से ऐसे समस्याएं हैं जहां पर दिक्कतें आती हैं, किस क्षेत्र में उनका जाना ज़्यादा होता है, किस तरह की चीज़ों की हमें आवश्यकता है, नए मॉडर्न टेक्नोलॉजी का हम उपयोग कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। डेटा एनालिसिस के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है ये। विविध हितधारकों को शामिल करना, विभिन्न आयामों को लैंगिक असमानता के विभिन्न आयामों को संबोधित करना कि किस किस प्रकार के लैंगिक असमानता अपने देश में पाई जाती है। जब समस्या पता होगा तभी तो समाधान निकालेंगे, सिर्फ समस्या गिनाने से क्या होता है। कुछ लोग आपको मिले होंगे अपने भी जीवन में जिनको आप कुछ ही बोलोगे तो सिर्फ समस्या गिनाते हैं, समाधान की बात ही नहीं करते। तो हमें क्या चाहिए? हमें पहले समस्या पता तो होना चाहिए, तब तो हम समाधान की बात करेंगे। रूपांतरकारी नीति और कार्यक्रमों को लागू करना, यही सब करके आप क्या कर सकते हैं, लैंगिक आधारित, लैंगिक क्या बोलते हैं, समावेशी दृष्टिकोण से शहरों की प्लानिंग कर सकते हैं। तो इसको ध्यान में रखिएगा। दूसरे टॉपिक पर चलते हैं हम लोग। दूसरा टॉपिक जो है वो आरबीआई से संबंधित है और मौद्रिक नीति से संबंधित है। मॉनेटरी पॉलिसी इसको अंग्रेजी में कहा जाता है, उससे संबंधित है। ओके, मौद्रिक नीति आरबीआई ने कुछ दिन पहले ही जारी किया है। आपको पता है कि आरबीआई का काम है मॉनेटरी पॉलिसी को जारी करना। मौद्रिक नीति होता क्या है? देश से मुद्रा के प्रवाह को, क्या बोला मैंने, मुद्रा करेंसी जो आपके पॉकेट में है उसके प्रवाह को या आपके अकाउंट में जो है उसके प्रवाह को नियंत्रित करने के लिए, बढ़ाने के लिए, घटाने के लिए आरबीआई एक नीति बनाती है। RBI reserve bank of India जो है वो नीति बनाती है, उसको क्या कहा जाता है, मौद्रिक नीति। मौद्रिक नीति दो तरीके के होते हैं, एक होता है टाइट मॉनेटरी पॉलिसी और एक होता है लूज मॉनेटरी पॉलिसी। लूज का मतलब क्या होता है, विस्तारित मॉनेटरी पॉलिसी, और इसको बोलते हैं संकुचनकारी मौद्रिक पॉलिसी। टाइट का मतलब क्या होता है, संकुचनकारी मौद्रिक पॉलिसी।
जब देश में रुपए के प्रवाह को कम करना होता है, मुद्रास्फीति को कंट्रोल करना होता है, तो टाइट मॉनेटरी पॉलिसी लाया जाएगा, यानी कि रेटों को बढ़ा दिया जाएगा, बैंक रेट को बढ़ा दिया जाएगा, रे, रेपो रेट को बढ़ा दिया जाएगा, रेपो रेट सुना सुना नाम लग रहा होगा, इनको बढ़ा दिया जाएगा, रिवर्स रेपो रेट को बढ़ा दिया जाएगा जब टाइट मॉनेटरी पॉलिसी लानी होगी तो। यानी कि जब पैसा बाजार से खींचकर आरबीआई के पास रखना होगा तो टाइट मॉनेटरी पॉलिसी लाई जाती है। और जब लूज मॉनेटरी पॉलिसी लाई तो इसका मतलब क्या है, मुद्रा अवस्फीति की स्थिति है देश में, मुद्रास्फीति जो है वो बहुत ही कम हो गई है, महँगाई बहुत ही कम हो गई है, थोड़ा सा महँगाई बढ़ाने की ज़रूरत है, तब लूज मॉनेटरी पॉलिसी लाई जाती है, विस्तारित मॉनेटरी पॉलिसी लाई जाती है, जिसमें bank rate, repo rate, reverse repo rate, इन सभी को C R R, S L R, इन सभी को क्या कर दिया जाता है, कम कर दिया जाता है। C L R, C R R का नाम सुना होगा, कैश रिजर्व रेशियो, और इन सभी को क्या कर दिया जाता है, कम कर दिया जाता है आरबीआई के द्वारा। तो इसी को क्या कहा जाता है, लूज मॉनेटरी पॉलिसी कहा जाता है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होती है, इसके बारे में भी आपको पता होगा, यूपीएससी वालों ने कुछ दिन पहले ही पूछा था। MCQ, MCQ को छोड़िए, मैं क्या कह रहा हूँ, इकोनॉमिक्स का अपना पूरा का पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है, जिसे मैंने बार बार बताता हूँ, पता नहीं बच्चे क्यों नहीं देखते हैं, वन लाइनर फैक्ट से कब निकलेंगे पता नहीं। इकोनॉमिक्स का पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ अपने चैनल पर इकोनॉमिक्स का, जिसका डिस्क्रिप्शन में भी लिंक रहता है, उसमें जाकर अगर आप देखेंगे मॉनेटरी पॉलिसी का टॉपिक लेक्चर देखेंगे, कॉपी पर मैंने लिख लिख कर वीडियो बना के समझाया हुआ है, तो अगर वो आप देख लेंगे तो मॉनेटरी पॉलिसी से आप खेलने लग जाएंगे, पढ़ाने के काबिल हो जाएंगे। लेकिन नहीं देखते हैं बच्चे, I don't know क्यों नहीं देखते हैं। क्या है देखिए, मौद्रिक नीति मुद्रास्फीति को प्रबंधित करने, उपभोग को बढ़ावा देने, आर्थिक विकास को गति देने, तरलता सुनिश्चित करने जैसे विशिष्ट लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए देश के केंद्रीय बैंक द्वारा स्थापित एक व्यापक आर्थिक रणनीति को संदर्भित करती है। यह समग्र आर्थिक स्थिति को प्रभावित करने के लिए सरकार द्वारा नियोजित मांग पक्ष के आर्थिक दृष्टिकोण के रूप में कार्य करता है। मौद्रिक नीति में प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष दोनों तरह के विभिन्न उपकरण शामिल हैं, जिनका उद्देश्य ब्याज दरों में बदलाव करना है। इन उपकरणों में खुले बाजार संचालन, आरक्षित आवश्यकताएं, विदेशी मुद्रा व्यापार शामिल होती है। मौद्रिक नीति का एक उपसमूह क्रेडिट नीति है, जो बैंकों द्वारा ऋण प्रदान करने की सीमा और ब्याज दरों को नियंत्रित करती है। कल भी मैंने आपको समझाया था मुद्रास्फीति और क्या होता है, मुद्रा अवस्फीति क्या होता है, न्यूज़पेपर एनालिसिस में ही कल मैंने समझाया था। विस्तारवादी नीति में अभी आपको समझा चुका हूँ, संकुचनवादी नीति में अभी आपको मैं सामान्य भाषा में समझा चुका हूँ कि क्या होता है। अनिश्चित वैश्विक और आर्थिक रुझान क्यों हुआ है, ऐसा क्या हुआ है जिसके कारण से आरबीआई ने मौद्रिक नीति में कुछ भी परिवर्तन नहीं किया है, तो उसको जरा सा देख लेते हैं। वर्तमान वैश्विक आर्थिक परिदृश्य में अनिश्चितता बनी हुई है। रूस यूक्रेन वॉर, तेल के बढ़ते दाम, उसके बाद से खाड़ी देशों में बढ़ती अनिश्चितताएं, यूरोप में यूरो संकट, अमेरिका का डॉलर का संकुचीकरण, इन सब कारणों से क्या हो रहा है, पूरे दुनिया में आर्थिक स्थिति जो है उसको लेकर अनिश्चितता बनी हुई है, जिससे उत्पन्न अर्थव्यवस्था में केंद्रीय बैंक द्वारा लगातार मुद्रास्फीति के दबाव और श्रम बाजारों में जटिल संकेतों के बीच दरें बढ़ाना शामिल है।
इन जटिल वातावरण ने जटिल परिणामों को जन्म दिया है, जिसमें से विभिन्न न्याय क्षेत्र में मध्यस्थता के घटते लाभ भी शामिल हैं। अगला क्या कारण बताया इन्होंने, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ, अमेरिका और चीन के बीच में जो ट्रेड वॉर की स्थिति बन रही है उसके कारण से भी पूरी दुनिया भर में क्या हो रहा है, मार्केट को लेकर अनिश्चितता बनी हुई है। नीति दर स्थिर रखना एक विवेकपूर्ण प्रयास है। नीति दर जो था भारत सरकार का, आरबीआई का, कि भाई repo rate, reverse repo rate, CRR, SLR, इन सबको जितना बना हुआ उतने पर ही बना कर रखो, अभी मार्केट को इसी कंडीशन में चलने दो। मुद्रास्फीति की स्थिति बन रही है अपने देश में भी, टमाटर के प्राइस इतने ज़्यादा हो रहे हैं, तेल के दाम भी बढ़ रहे हैं और जो कमोडिटी है, जो रेट डेली उपयोग के कमोडिटी है, उनके भी दाम बढ़ रहे हैं, लेकिन उससे मुद्रास्फीति क्रिएट हो रहा है। इसी को क्या कहा जाता है, मुद्रास्फीति कहा जाता है। लेकिन फिर भी आरबीआई ने कोई भी रेट नहीं घटाया है। इससे क्या होता है, या बढ़ाया भी नहीं, इससे क्या होगा कि आरबीआई जिस स्थिति में अभी है कंडीशन, उसी को कैरी करना चाहती, उसी को बनाकर रखना चाहती है। अंतर्राष्ट्रीय जटिलताओं के बीच आरबीआई ने अपनी नीतिगत दरों अपरिवर्तित रूप को बनाए रखने का विकल्प चुना है। आरबीआई ने तेईस चौबीस के लिए अपने मुद्रास्फीति अनुमान को समायोजित कर पाँच दशमलव चार परसेंट कर दिया है, जबकि दूसरी तिमाही के अनुमान में छः दशमलव दो परसेंट की उल्लेखनीय बढ़ोतरी की बढ़ोतरी, जिसके कारण सब्जियों, विशेष रूप से टमाटर की कीमतों में वृद्धि है, पर ध्यान देने की आवश्यकता है। इसके बावजूद यह अनुमान है कि मुद्रास्फीति का प्रभाव क्षणिक होगा और ताज़ी सब्जियों की आपूर्ति फिर से सुनिश्चित होने पर ये कीमतें कम हो जाएंगी। दरअसल वर्षा के असामान्य पैटर्न के कारण, मानसून के असामान्य पैटर्न के कारण बहुत सारे ऐसे इलाकों में वर्षा हुई जहां पर सब्जियों का उत्पादन प्रमुख रूप से होता था। पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लेकर राजस्थान से लेकर गुजरात से लेकर महाराष्ट्र से लेकर यूपी में भी, जिसके कारण से सब्जियों का बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया और दाम अचानक से बढ़ गया। तो आरबीआई ये मानकर चल रही है कि ये जो अभी आपको दाम दिख रहा है ये दरअसल मुद्रास्फीति नहीं है, ये कुछ चीज़ों के दाम बस बढ़े हैं। इसके कारण से क्या हो रहा है कि हम जो रेट है उसको वही बना कर रखेंगे, जैसे ही फिर से नई सब्जियां आएंगी मार्केट में, ताज़ी सब्जियां आएंगी, तो वैसे ही क्या होगा, दाम अपने आप कम हो जाएगा। हाल ही मुद्रास्फीति के छः दशमलव पाँच परसेंट से अधिक के वृद्धि के बाद अभी अपने देश में कितना इन्फ्लेशन साढ़े छः परसेंट के आसपास है। कुछ लोगों को ये टर्मिनोलॉजी समझ में नहीं आ रहा होगा। इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी का मतलब ही होता है टर्मिनोलॉजी। जिनको इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी में टर्मिनोलॉजी आ गया उनके लिए फिर खेल हो जाता है दोनों सब्जेक्ट, कुछ भी नहीं बचता है इन दोनों सब्जेक्ट में। टर्मिनोलॉजी जो सीख गए वो इकोनॉमिक्स सीख जाते। इन्फ्लेशन अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको लाख समझा लूँ, आप नहीं समझ पाएंगे। मुद्रास्फीति अगर आपको नहीं पता है तो वो मैंने पढ़ाया है, वो बेसिक्स आपको वहीं पर जाकर पढ़ना पड़ेगा। न्यूज़पेपर एनालिसिस में मैं केवल करंट बता सकता हूँ, उतना डिटेल में मैं आपको नहीं समझा सकता हूँ। ओके, गिरावट का अनुमान लगाया गया, धीरे धीरे छः परसेंट या उससे कम की ओर परिवर्तित हो जाएगी। कोर मुद्रास्फीति लगभग पाँच परसेंट की अनुमानित अनुमानित कमी अतिरिक्त आश्वासन लगती है, जो अनुभवजन्य साक्ष्य के अनुरूप है, जो सुझाव देता है कि हेडलाइन मुद्रास्फीति भारत में मुख्य मुद्रास्फीति पर वापस लौट सकती है। नवोन्मेषी उपाय और विकास आउटलुक। इस आर्टिकल को यहीं तक रोकते हैं क्योंकि मुझे आपको मुद्रास्फीति और यही समझाना था केवल कि आरबीआई ने जो है वो रेपो रेट को जो उसी स्तर पर बनाए रखा है। अब आपका क्या काम है वो सुन लीजिए ज़रा। एग्जाम में जाने से पहले सीआरआर का दर, एसएलआर का दर क्या है, रेपो रेट क्या रखा गया भारत सरकार के द्वारा और रिफर रिवर्स रेपो रेट क्या रखा गया है भारत सरकार नहीं सॉरी आरबीआई के द्वारा, दोनों अलग अलग हो गए। आरबीआई के द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा इन दरों को क्या रखा जा रहा है, ये जब आप 30 सितंबर को एग्जाम देने जाते हैं उससे पहले एक बार देख लीजिएगा, नोट डाउन कर लेना है इसको, इसको नोट डाउन कर लीजिए कि ये रेट देखना है एग्जाम में प्रवेश करने से पहले। जो परसेंट में रहता है छः पॉइंट चार परसेंट, पाँच पॉइंट चार परसेंट, पाँच पॉइंट पाँच परसेंट, इसी के आसपास ये सारे बने के रहते हैं। इनको देखकर जाइएगा एग्जामिनेशन में। मौद्रिक नीति से सवाल पूछे जाने की संभावना काफ़ी ज़्यादा रहती है, आरबीआई सवाल पूछे जाने की संभावना रहती है, इसलिए इसको एक बार देखकर एग्जाम में जाइएगा। अगले टॉपिक पर हम लोग चल, अगला टॉपिक जो है वो अपना हेडलाइन से संबंधित है। क्या है? बदलेंगे अंग्रेजों के बनाए आपराधिक कानून, CrPC, CrPC, IPC, Indian penal code, इनमें परिवर्तन किया जा रहा है। आज़ाद भारत का सबसे बड़ा परिवर्तन। सवाल पूछे जाने की क्या संभावना है? बिल्कुल पूछे जाने की संभावना है। यहाँ से सबसे ज़्यादा संभावना है इस टॉपिक से सवाल पूछे जाने की। मानसून सेशन जो है वो पूरा का पूरा पॉलिटी को ही बदलने के लिए लाया गया है और बदलाव भी किया जा रहा है। और अच्छा चीज़ है कि सही है भाई, अंग्रेज़ों के ज़माने कानून क्यों रहना चाहिए 2023 ईस्वी में, अठारह सौ इकसठ ईस्वी का कानून क्यों रहना चाहिए आज के समय में बताइए, कुछ तो उसमें परिवर्तन होना चाहिए। तो इसी परिवर्तन को आज मैं डिटेल में आपको समझाऊंगा और जब ये पास हो जाएगा तब हम इसको और भी डिटेल में पढ़ेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है आ, कि केंद्रीय गृह मंत्री ने अमित शाह जी ने इंडियन पीनल कोड आईपीसी और criminal procedure code CrPC, criminal procedure code कहा जाता है इसको, और इंडियन एविडेंस एक्ट जो है उनकी जगह अब क्या आएगा, अब क्या आएगा, भारतीय, भारतीय न्याय संहिता, भारतीय न्याय संहिता लाएगा, जिसका नाम क्या होगा, जिसका नाम होगा, अब क्या नाम होगा, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, बी एन एस एस, यही नाम होगा इसका। अब आईपीसी सीआरपीसी की जगह पर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता लाया जाएगा। ओके, देखिए क्या लिखा हुआ है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम और भारतीय नागरिक न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम लाने से संबंधित विधेयक लोकसभा में पेश किए गए हैं। प्रस्तावित विधेयक से राजद्रोह कानून को पूरी तरह बाहर, बाहर कर दिया गया है। एक सौ तिरपन धारा और एक सौ चौबीस धारा जो था जिसके तहत सेडिटेशन राजद्रोह का कानून था ये, उसको समाप्त कर दिया गया है। और इस पर भी तरह तरह के आर्टिकल छप रहे हैं, क्या राजद्रोह कानून को वाकई समाप्त किया गया है या इसको अलग रूप से लाया गया है, तो इसको लेकर भी हम लोग बात करेंगे, क्योंकि आपसे क्रिटिकल एनालिसिस पूछा जाएगा तो उसमें आपका मदद करेगा। ओके, शाह ने कहा कि प्रस्तावित कानून का उद्देश्य न्याय देना है और इनका आत्मा, आत्मा भारतीय है, मतलब भारतीय लोगों के द्वारा भारतीयों के लिए कानून बनाया गया है। पेश करने के बाद शाह के अनुरोध पर तीनों विधेयकों को गृह मंत्रालय संबंधित अस्थायी समिति में भेजा गया है। अब अस्थायी समिति इसकी जांच पड़ताल करेगी और इस पर अपना सुझाव देगी, उसके बाद से इसको फिर से लाया जाएगा। प्रस्तावित कानून में मॉब लिंचिंग के लिए अलग से सज़ा का प्रावधान किया गया है। मॉब लिंचिंग के लिए सज़ा का प्रावधान किया गया है, लेकिन इसे पंथ निरपेक्ष रखा गया है। किसी चोर को भीड़ मार देती है तो उन सभी को मॉब लिंचिंग के प्रस्तावित कानून के तहत सज़ा होगी। ये रखा गया है इसमें कि किसी को भी कोई भीड़ मारती है, जितने लोग उसमें शामिल उन सभी को सज़ा होगी। और ये बहुत ही नितांत ज़रूरी कानून था। भीड़ का न्यायतंत्र हमेशा खराब होता है, क्विक जस्टिस नहीं होता है, वो क्विक मर्डर होता है, ना कि जस्टिस होता है। जस्टिस और मर्डर में डिफरेंस होता है। किसी चोर को आ, क्या है अगला, झारखंड जैसे कई राज्यों में महिलाओं को डायन बताकर की जा रही हत्याओं पर मॉब लिंचिंग कानून की धाराएं लागू होंगी। कई सारे आपने न्यूज़ देखे होंगे, महिलाओं को डायन बताकर मार दिया जाता है, इन सभी पर मॉब लिंचिंग की धाराएं लागू होंगी। राज्यों को अब लव जिहाद के लिए अलग से कानून बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। प्रस्तावित कानून में पहचान छिपाकर या नौकरी प्रोन्नति के झूठे वादे कर दुष्कर्म के लिए सजा का प्रावधान किया गया है कि पहचान छुपाकर या नौकरी प्रोन्नति के झूठे वादे करके अगर आपने शादी विवाह किया तो उस पर भी आपके ऊपर कानून लग सकता है, आपको सज़ा हो सकती है। प्रस्तावित कानून में राजद्रोह को भले ही जगह नहीं मिली हो, लेकिन राष्ट्र की संप्रभुता के विरुद्ध अपराधों के लिए अलग सजा का प्रावधान किया गया है। अब राष्ट्र की संप्रभुता शब्द को तो डिफाइन ही नहीं किया जाएगा, यानी कि जो चीज़ अनडिफाइन होता है उसमें सब कुछ डिफाइन होता है, है ना। तो इसके कारण से भी इस पर आरोप लग रहे हैं कि ये राजद्रोह कानून को अलग शक्ल देने की कोशिश की जा रही है। इसको ध्यान में रखिएगा, क्रिटिसिज्म को भी ध्यान में रखिएगा, क्योंकि आपसे पूछा जाएगा आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए, तो वहाँ पर आप इन पॉइंट को लिख सकते हैं। राजद्रोह का कानून राजा राजा के विरुद्ध अपराध से जुड़ा हुआ है, पर नया कानून सिर्फ राष्ट्र की सुरक्षा और संप्रभुता के खतरे की स्थिति पर लागू होता है। इसको ध्यान में रखिएगा। इसके बारे में और थोड़ा सा डिटेल में आपको बता देता हूँ, अगले पेज पर आएगा वो, देखते हैं अगला न्यूज़ क्या है। ओके, अगला न्यूज़ यही है, इसी के डिटेल में है। क्या है देखिए, इंडियन पीनल कोड और सीआरपीसी के जगह पर जो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता लाया गया उसमें और क्या बदलाव है। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, सरकार का अनुमान है कि प्रस्तावित कानून पर पूरी तरह से अमल के बाद सात वर्ष बाद अपराधी को सजा दर नब्बे प्रतिशत से अधिक हो जाएगी, जो फिलहाल पचास प्रतिशत से भी कम है। समरी ट्रायल का प्रावधान क्या है? प्रस्तावित कानूनों में पहली बार छोटे छोटे अपराधों को निपटाने के लिए पूरे देश में समरी ट्रायल का स्थायी प्रावधान किया गया। इससे क्या होगा? न्यायालय पर बोझ कम होगा। समरी ट्रायल, समरी ट्रायल, चोरी, चोरी की संपत्ति को रखना, शांति भंग, धमकी देने जैसे मामलों का अब समरी ट्रायल होगा और एक ही सुनवाई में जुर्माने या छोटे दंड के साथ इसे निपटा दिया जाएगा। एक चोरी के कारण बारह बारह वर्ष से कैद में बंद हैं, उन सभी को क्या किया जाएगा? समरी ट्रायल के द्वारा। समरी ट्रायल का मतलब क्या होता है? एक दिन के ट्रायल में उसमें सज़ा देकर या जुर्माना देकर उसको समाप्त कर दिया जाएगा, उसको समाप्त कर दिया जाएगा। अब इसका आपको आलोचना करना है तो सोचिए क्या हो सकता है पॉइंट। क्या एक दिन में सारे पक्ष सुने जा सकते हैं? बताइए मुझे। क्या एक ट्रायल में सारे पक्ष सुने जा सकते हैं? क्या कोई एक दूसरा पक्ष जो होगा वो किसी एक ट्रायल का फ़ायदा नहीं उठा सकता, बेनिफिट नहीं उठा सकता? एक ट्रायल से पहले पुलिस अपना जांच कंप्लीट कैसे कर लेगी, आप मुझे बताइए। तो इन सब चीज़ों को लेकर चिंताएं व्यक्त की जा रही है और ये सब पॉइंट्स आपको भी ध्यान में रखना है। पूछा जाता है तो आप वहाँ पर चिंताएं व्यक्त कर सकते हैं। ओके, अगला क्या है? आ, यही नहीं, तीन वर्ष से कम की सज़ा पुराने कानून में दो वर्ष की सज़ा के मामले में मजिस्ट्रेट समरी ट्रायल की इजाज़त दे सकता है। अकेले इस प्रावधान अदालतों में चालीस प्रतिशत तक केस का बोझ कम हो सकता है। सोचिए, अपनी अदालत में जो इतने सारे केस पेंडिंग है उसमें से चालीस परसेंट का बोझ को कौन कम कर सकता है? अकेला समरी ट्रायल का जो प्रावधान किया गया है, वो जो आपका नया प्रावधान है, ये चालीस परसेंट तक केस भार को कम कर सकता है अपने न्यायालय से। ओके, अगला क्या है? अकारण लंबा नहीं खींचेगा केस, इसका भी प्रावधान किया गया। नए प्रावधान में जांच और ट्रायल को समयबद्ध पूरा करने का बंदोबस्त किया जाएगा। पुलिस को किसी भी मामले की जांच एफआईआर दर्ज करने के नब्बे दिन के में पूरी कर चार्जशीट दाखिल करनी होगी। यदि किसी विशेष परिस्थिति में जांच पूरी नहीं हो पाती है तो अदालत नब्बे दिनों का अतिरिक्त समय दे सकती है, लेकिन किसी भी स्थिति में एक सौ अस्सी दिनों में आपको ट्रायल का पूरा का पूरा जांच पूरा करना ही होगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एफआईआर दस वर्षों से दर्ज है, उस पर कुछ मामला हो ही नहीं रहा है। ये बहुत अच्छी चीज़ है, इसके बारे में ध्यान में रखिएगा। यही नहीं, ट्रायल के दौरान बार बार स्थगन लेने की सीमित कर दिया गया है। कोई भी आरोपी या वकील दो बार से अधिक स्थगन नहीं ले सकता है। अधिकांश केस इसी कारण वर्षों तक लटके रहते हैं कि अगली तारीख दे दी, अगली तारीख दे दी, और तारीख पे तारीख चलती ही रहती है। सनी देओल वाला डायलॉग याद है, तारीख पे तारीख, उसी टाइप का कुछ जो सिस्टम था उसको समाप्त करने की कोशिश की गई है। ज़्यादा से ज़्यादा आप दो बार तारीख बढ़वा सकते हैं, स्थगन ले सकते हैं, उससे ज़्यादा आपको स्थगन की नहीं मिलेगी इजाज़त। ओके, सुनवाई पूरी होने पर अदालत को भी अब तीस दिनों के अंदर फैसला देना होगा। ऐसा नहीं होगा कि फैसला तो हो गया, सुनवाई पूरी हो गई है और फैसला आने में तीन साल लग रहा है। तीस दिन के भीतर आपको फैसला देना पड़ेगा। ये क्या कर किया जा रहा है? न्यायिक सुधार भी की जा रही है। न्यायिक सुधार बहुत ज़रूरी होता है। जेलों में हमारे भीड़ बढ़ गए हैं, संख्या बढ़ गया बहुत ज़्यादा। बहुत सारे ऐसे निर्दोष लोग हैं जिन पर ट्रायल चल ही रहा है, उनको सज़ा हुआ भी नहीं, लेकिन गरीब लोग हैं, जुर्माने की राशि नहीं भर सकते, जमानत नहीं भर सकते, इसलिए जेल में दस दस वर्षों से बंद हैं, उनकी पूरी जीवन खपत हो जाती है वहाँ पर। तो इन सब चीज़ों के कारण ये अदालत में केस चल रहा है, उसके कारण दो दो पीढ़ी तक केस लड़ते रहते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ की जा रही है, बहुत ही अच्छी प्रयास किया जा रहा है, बहुत ही अच्छा प्रयास है ये जो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता लाया जा रहा है। इसके द्वारा न्यायपालिका पर जो सुधारों की बात की गई है ये बेहतरीन है और ये अच्छा कानून है, इसको आपको तारीफ़ करना चाहिए। जो चीज़ सही होता है उस पर सही बोलना चाहिए, जो चीज़ गलत होता है उस पर गलत बोलना चाहिए। और साथ में ही इसके निगेटिव एस्पेक्ट जो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ उन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा और उनको वह आपसे पूछा जाएगा। हमेशा पूछा जाता है कि आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए, आपका क्रिटिकल एनालिसिस जानना चाहता है, विश्लेषणात्मक क्षमता जानना चाहता है, तभी वह शब्द में क्या जोड़ देता है, आलोचनात्मक मूल्यांकन। तो आलोचनात्मक मूल्यांकन भी ध्यान में रखिएगा इन चीज़ों का, और भी इसको डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग कब, जब इसमें क्या हो जाएगा और भी क्लियर होकर राज्यसभा से भी पास हो जाएगा, जब इस पर साइन हो जाएगा तब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि ये mains के लिए very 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 important topic होगा। ओके, अगले टॉपिक पर चलते हैं।
अगला टॉपिक क्या है, देखिए यहाँ पर ये पीटी फैक्ट है। सिद्धार्थ मोहंती जी एलआईसी की कल प्रधानमंत्री महोदय ने जो संसद में भाषण दिया लोकसभा में, वहाँ पर एलआईसी का बहुत ही ज़्यादा उन्होंने तारीफ़ किया। एलआईसी भारत की सबसे बड़ी पब्लिक सेक्टर की कंपनियों में से एक है। आरामको जैसी कंपनी को टक्कर देती है। आरामको कौन सी कंपनी है? तो सऊदी अरब की तेल की कंपनी है। इतना पैसा है एलआईसी के बाद, एलआईसी के पास को किसी भी चीज़ को भारत सरकार का मतलब क्या बोलते हैं, भारत सरकार का पैसे का सप्लायर है एलआईसी। एलआईसी के पास इतना ज़्यादा पैसा है। तो एलआईसी के प्रधानमंत्री महोदय ने तारीफ़ किया, पब्लिक सेक्टर कंपनी है, वो भारत सरकार की कंपनी है। अब आप मुझे ये बताएंगे एलआईसी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ये BPSC वालों का प्रश्न है, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ। बताइए किस वर्ष इसका स्थापना हुआ था। इनके चेयरमैन को ध्यान में रखिएगा, सिद्धार्थ मोहंती नाम है इनका। और देखिए उन्होंने बोला कि एलआईसी बहुत ही अच्छा काम कर रही है, बहुत दिनों से भारतीय लोगों का भरोसा कायम करके रखी हुई है, तो ठीक है भाई, अच्छी बात है। अगला पीटी फैक्ट आपका क्या है, आ, पहली बार ऑस्ट्रेलिया मालाबार युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया। कहाँ पर? तो ऑस्ट्रेलिया मालाबार युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया है। ऑस्ट्रेलिया में मालाबार युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया है। और देखिए इसमें क्या है, यहाँ पर डिटेल देखिए। ऑस्ट्रेलिया जहाज़ों के साथ भारत, जापान व अमेरिका के नौसैनिक जहाज़ों ने शुक्रवार को सिडनी के पास युद्धाभ्यास किया। वर्ष उन्नीस सौ बिरानवे से संयुक्त मालाबार युद्धाभ्यास हो रहा है। इस बार ऑस्ट्रेलिया के समुद्र में चल रहा है, जो पहली बार है। यह चारों देश कूटनीतिक अंतर्राष्ट्रीय संगठन क्वाड में भी साझेदार हैं। इसे भारतीय नौसेना का आईएनएस सह्याद्री, इसको ध्यान में रखना है। जे एस सिरानुई, आईएनएस कोलकाता और एच एम ए एस बिस्क्रेन भाग ले रहा है। आईएनएस सह्याद्री वगैरह को ध्यान में रखिएगा। ये भी पूछ लिया जाता है कि बताइए अभी जो मालाबार युद्धाभ्यास हुआ इसमें कौन से नेवल शिप ने भाग लिया। पहली बात तो नेवी का है ये युद्धाभ्यास, इसको भी ध्यान में रखना है। और आए मालाबार नाम है, क्वाड के जो देश हैं वो सारे इसमें शामिल हैं। कहाँ पर हो रहा है? तो ऑस्ट्रेलिया के सिडनी के पास में हो रहा है। और कुछ फीडबैक देना हो तो ज़रूर कमेंट करके दीजिएगा फीडबैक सुधार के लिए। आज का लेक्चर इतना सा ही था। Thank you so much आप सभी का।